गुड मॉर्निंग स्टूडेंट अब हम पढ़ेंगे Pad Parichay के लिए अव्यय या अविकारी शब्द। हिंदी में कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनके रूप नहीं बदले जाते हैं, उन्हें हम अव्यय शब्द कहते हैं या अविकारी शब्द भी कहलाते हैं। अव्यय शब्द क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात। चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं क्रिया विशेषण के बारे में। जो शब्द क्रिया होने की रीति, स्थान, परिमाण आदि के बारे में बताते हैं, क्रिया विशेषण कहलाते हैं। इसके चार भेद होते हैं: रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत जिन शब्दों में जिन शब्दों में क्रिया के होने का ढंग, तरीका पता चले, उन्हें हम रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे एकदम अंधकार छा गया, यहाँ पे क्रिया होने का तरीका बताया जा रहा है कि एकदम अंधकार छा गया, तो उसे हम क्या कहेंगे? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत जो शब्द आते हैं वो होते हैं धीरे, एकदम, तुरंत, अचानक, मेहनत से, सावधानी पूर्वक, चुपके चुपके, तेज, हाथों हाथ, यथाशक्ति, भली भांति, आदेश अनुसार, ठीक, अवश्य, कभी कभी आदि। इसके बाद हम पढ़ेंगे स्थानवाचक क्रिया विशेषण। जो क्रिया विशेषण क्रिया के होने का स्थान या दिशा के बारे में सूचना दें, वे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण, बाहर बारिश हो रही है। बारिश कहाँ हो रही है? बाहर। इसका मतलब क्या हुआ? स्थान। गीता कमरे में सो रही है। गीता कहाँ सो रही है? कमरे में, स्थान। ठीक है, तो इसे हम कहेंगे स्थानवाचक क्रिया विशेषण। इसके अंतर्गत बाहर, भीतर, अंदर, ऊपर, नीचे, आसपास, इस ओर, उस ओर आदि शब्द आते हैं। कालवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया के होने के समय का पता चले उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहा जाता है। समय का मालूम जहां पड़ेगा वहां कालवाचक क्रिया विशेषण होगा। माधुरी हमेशा हंसती रहती है। नीता दिन भर सोती है, दिन भर। इसमें कभी-कभी, रोज, हर रोज, प्रतिदिन, बार-बार, आज, कल, अगला दिन, पिछले दिन, इस प्रकार के शब्द उपयोग में आते हैं। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। क्रिया की मात्रा या परिमाण की आदि की जानकारी देने वाले शब्दों को परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। मात्रा या परिमाण।
उदाहरण के तौर पर, अधिक मत सोचो, बहुत शोर है, थोड़ा है, थोड़े की ज़रूरत है। इसमें इतना, उतना, जितना, कम, ज़्यादा, कुछ, अधिक, बहुत, थोड़ा, थोड़ी, काफ़ी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अगला जो विषय है वो है अव्यय, अविकारी शब्द। संबंध बोधक अव्यय, जो शब्द संज्ञा सर्वनाम के बाद आकर संबंध वाक्य में आने वाले दूसरे संज्ञा या सर्वनाम से बताते हैं, वे संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। अव्यय मतलब अविकारी शब्द, जिनका लिंग जाति काल के अनुसार परिवर्तन नहीं होता है। मेरे पास आओ, घर के पास एक स्कूल है। हिंदी में संबंध बोधक अव्यय इस प्रकार हैं। काल सूचक के रूप में से पहले, से पूर्व, के बाद, के उपरांत आदि। स्थान सूचक के भीतर, के बाहर, के अंदर आदि। दिशा सूचक के पास, से दूर, के नज़दीक, के चारों ओर। विरोध सूचक के विपरीत, के प्रतिरूप, के विरुद्ध। समानता सूचक के समान के जैसे, के बराबर, की तरह आदि। उसके बाद हम पढ़ते हैं समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक अव्यय, जो शब्द वाक्य के पदों, वाक्यांशों या वाक्यों को जोड़ते हैं, वे समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं, समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। समुच्चय बोधक अव्यय दो प्रकार के होते हैं। समानाधिकरण समुच्चय बोधक, ऐसे अव्यय जो दो या दो से अधिक समान पदों या वाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। इसके अंतर्गत आता है और, अन्यथा, या, किंतु, परंतु, तथा, अगर, मगर आदि शब्द। कुछ विद्यार्थी दक्षिण या पूर्व की भाषा बोल लेते हैं। व्याधिकरण समुच्चय बोधक मिश्र वाक्यों में आश्रित या गौण उपवाक्यों को जोड़ने वाले अव्यय व्याधिकरण समुच्चय बोधक कहलाते हैं। इसमें कारण, शर्त या उद्देश्य बताए जाते हैं। उदाहरण, अगर तुम बुलाते तो मैं आता। इसमें ताकि, की, मानो, यद्यपि, तद्यपि, हालांकि, फिर भी, चूंकि, इसलिए आदि शब्द आते हैं। विस्मयादिबोधक। विस्मयादिबोधक जो अव्यय शब्द आश्चर्य, खुशी, घृणा, शोक, चेतावनी आदि भावों को आदि भावों को व्यक्त करते हैं, उसे विस्मयादिबोधक कहते हैं। उदाहरण, वाह ताज, शाबाश, तुमसे यही आशा थी, छी, बड़ा गंदा है।
इन मनोभावों को व्यक्त करने हेतु विस्मयादि बोधक का प्रयोग होता है। मनोभाव, वाह वाह, शाबाश, आहा, हर्ष और प्रसन्नता सूचक, हाय, उफ, आह, शोक व्यक्त करने के लिए। खबरदार, सावधान, होशियार, चेतावनी देने हेतु। ठीक अच्छा हाँ स्वीकृति देने हेतु। अरे, क्या आश्चर्य हेतु। जुग जुग जियो। जीते रहो, चिरंजीवी हो, दीर्घायु हो, आशीर्वाद के लिए। इसके बाद हम पढ़ेंगे निपात। ऐसे अव्यय शब्द जो वाक्य में किसी पद पर बल देने हेतु प्रयोग होते हैं, निपात कहलाते हैं। उदाहरण, लता ही उसे उठा सकती है। लता ही इसे उठा सकती है, ही पे ज़ोर दिया जा रहा है। तो ये क्या कहलाएगा? निपात। धन्यवाद। पद परिचय के अंतर्गत अब अंतिम जो हम पढ़ने वाले हैं वो है काल। क्रिया के जिस रूप से उसके होने का समय या समय का समय की सूचना मिले उसे काल कहते हैं। काल के तीन प्रकार होते हैं, वर्तमान, भूतकाल भूतकाल और भविष्यकाल। वर्तमान काल हम किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से अभी या सामान्यता होने का पता चले उसे वर्तमान काल कहते हैं। इस काल के क्रियापद के अंत में हूँ, है है, हो आते हैं। जैसे मैं रोज मैं रोज रोज घंटे क्रिकेट खेलता हूँ, वह अभी अभी आया है, तुम कहाँ जाते हो? भूतकाल, क्रिया के जिस रूप से बीते समय का पता चलता है उसे भूतकाल कहते हैं। इसमें था, थी, थे, इनसे हम काल का पता लगा सकते हैं। वो आई थी। भविष्यकाल, क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय में क्रिया के होने का पता चलता है उसे भविष्यकाल कहते हैं। भविष्यकाल का उदाहरण अगर हम देखें तो देखें, इसमें गा, गी, गे से काल का पता चलता है। हम वहाँ जाएँगे। ठीक है, तो बच्चों वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यकाल आप समझ गए होंगे। हमारा पद परिचय पूरा हो चुका है। अब मैं कल आपको कुछ उदाहरण से के द्वारा ये पद परिचय में हम इन चीज़ों का प्रयोग कैसे करते हैं ये समझाऊँगी। धन्यवाद।